Hello friends, welcome to Quant Study. आज हम करने जा रहे हैं हमारा चैप्टर सीरीज़ जो कि रीजनिंग का एक पार्ट है और उसका हम करने जा रहे हैं आज पार्ट नंबर सेकंड। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं। ये रहे डायरेक्ट लिंक्स आपकी स्क्रीन पर, जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। जैसा कि मैंने आपको पार्ट वन में बताया था कि सीरीज़ के दो टाइप्स हैं, फर्स्ट है नंबर सीरीज़, सेकंड है अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़। इसमें से हम नंबर सीरीज़ कर चुके हैं और आज हम करने जा रहे हैं अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़। ये भी आपको मैं दो पार्ट्स में कराऊंगा, जिसका आज हम करने जा रहे हैं पार्ट वन। जैसा हमने नंबर सीरीज़ में किया था उससे थोड़ी सी अलग टाइप की सीरीज़ है। वहाँ पर एक ही नंबर होता था, उसको हम नेक्स्ट नंबर से कंपेयर करते थे, फिर नेक्स्ट से कंपेयर करते थे और इसी हिसाब से एक पैटर्न डिकोड करते थे और उस डिकोड किए हुए पैटर्न के हिसाब से हम नेक्स्ट नंबर फाइंड करते थे। पर अल्फ़ाबेट सीरीज़ में क्या है, आपको उन तीन चार अल्फ़ाबेट्स दिए होंगे एक पार्ट में और नेक्स्ट पार्ट में भी वैसे ही तीन चार अल्फ़ाबेट और नेक्स्ट पार्ट में भी वैसे ही तीन चार अल्फ़ाबेट। तो आपको उन अल्फ़ाबेट्स के अपने बीच में भी जो कॉम्बिनेशन है, जो पैटर्न बन रहा है वो भी निकालना है और उन अल्फ़ाबेट्स का नेक्स्ट वाले पार्ट के साथ क्या कॉम्बिनेशन बन रहा है वो भी निकालना है। तो इसके लिए हम कंपैरिजन मेथड्स करते हैं। सबसे पहला कंपैरिजन मेथड है कि हम फर्स्ट अल्फ़ाबेट को नेक्स्ट वाले पार्ट के फर्स्ट अल्फ़ाबेट से कंपेयर करते हैं। जैसे कि इसमें दिख रहा है आपको ए बी सी में है फर्स्ट अल्फ़ाबेट ए, तो उसको हम कंपेयर करेंगे सी ई जी के पहला अल्फ़ाबेट जो कि है सी, उसके साथ। वैसे ही हम सी को ई के साथ कंपेयर करेंगे जो नेक्स्ट सीरीज़ का पहला अल्फ़ाबेट है, और इसी से हमें पता चलेगा कि जो क्वेश्चन मार्क है उसकी जो तीन अल्फ़ाबेट्स की सीरीज़ है उसका फर्स्ट अल्फ़ाबेट क्या होगा। तो जब हम देखेंगे कि ए से सी के बीच में बी स्किप हो रहा है, सी से ई के बीच डी स्किप हो रहा है, तो ई से नेक्स्ट सीरीज़ के बीच भी एक ही अल्फ़ाबेट स्किप होगा, यानी कि ई से नेक्स्ट सीरीज़ के बीच एक अल्फ़ाबेट क्या स्किप होगा, वो होगा एफ। तो नेक्स्ट सीरीज़ का पहला अल्फ़ाबेट क्या आ जाएगा, वो हो जाएगा जी। ये था पहला तरीका जिसमें हम फर्स्ट से फर्स्ट अल्फ़ाबेट को कंपेयर करते हैं। अब इसके बाद एक और तरीका है जिसमें हम लास्ट अल्फ़ाबेट को नेक्स्ट सीरीज़ के फर्स्ट अल्फ़ाबेट से कंपेयर करते हैं। ये वाला तरीका हम तब अपनाएंगे जब हमारा फर्स्ट टू फर्स्ट अल्फ़ाबेट वाला जो तरीका है वो फेल हो जाएगा। मोस्ट केसेस में वो वाला जो है 80% केसेस में फर्स्ट टू फर्स्ट अल्फ़ाबेट वाला केस कभी भी फेल नहीं होता। पर अगर ये फेल हुआ तो हम लास्ट टू फर्स्ट अल्फ़ाबेट वाली अप्रोच लगाएंगे, जो कि मैं आपको अभी दिखाने वाला हूँ। इसमें क्या होगा, जैसे कि हमें सबसे पहली सीरीज़ का दिया हुआ है ए डी जी, उसके नेक्स्ट दिया हुआ है जी जे एम, उसके नेक्स्ट दिया हुआ है एम पी एस। तो यानी कि हमें दिख रहा है कि फर्स्ट सीरीज़ जिस चीज़ पे एंड हो रही है, ठीक है, सेकंड सीरीज़ उस चीज़ से शुरू हो रही है, जैसे कि ए डी जी जी पे एंड हो रहा है तो जी जे एम जी से शुरू हो रहा है, वैसे ही जी जे एम एम पे एंड हो रहा है तो एम पी एस एम से शुरू हो रहा है। तो ऑब्वियस सी बात है नेक्स्ट सीरीज़ का फर्स्ट अल्फ़ाबेट क्या होगा, जब हम लास्ट टू फर्स्ट अप्रोच लगाएंगे तो नेक्स्ट सीरीज़ का फर्स्ट अल्फ़ाबेट हमें पता चल जाएगा, वो होगा एस, जो कि था एम पी एस का लास्ट अल्फ़ाबेट, ठीक है।
अब आते हैं हमारे क्वेश्चंस पर। सबसे पहला क्वेश्चन कह रहा है बी डी एफ, नेक्स्ट है सी एफ आई, नेक्स्ट है डी एच एल, और हमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं। इसमें से हमें चूज़ करना है कि कौन सा ऑप्शन जो होगा वो हमारे क्वेश्चन मार्क की जगह फिट होगा। तो हमने सबसे पहले देख लिया first alphabet to first alphabet approach लगाई। यहाँ पर बी डी एफ में बी दी है, सी एफ आई में सी, डी एच एल में एच। तो हमें पता चल गया कि बी सी डी एक पैटर्न में चल रहे हैं, तो नेक्स्ट जो हो गई सीरीज उसका फर्स्ट अल्फ़ाबेट आएगा ई। तो हमारा ऑप्शन ए तो सीधा सीधा इससे गलत हो जाएगा। अब हमें सिर्फ ऑप्शन बी, सी और डी पे काम करना है। अब देखिए इसके लिए हम क्या करेंगे, वही चीज़ जब हमने first to first alphabet approach लगाई, अब हम second alphabet to second alphabet approach लगाएंगे। तो सेकंड अल्फ़ाबेट आ गया डी एफ, वैसे ही नेक्स्ट वाली सीरीज़ का आ गया एफ आई और लास्ट वाली सीरीज़ का आ गया एच एल। जब हमने इसको कंपेयर किया डी एफ और एच को, तो हमने देखा कि डी से एफ के बीच एक अल्फ़ाबेट स्किप हो रहा है जो कि था ई,
एफ से एच के बीच एक अल्फ़ाबेट स्किप हो रहा है।
जो कि है जी। तो एच से नेक्स्ट जो उसके ई के साथ जो अल्फ़ाबेट आएगा सेकंड अल्फ़ाबेट, उसमें भी एक अल्फ़ाबेट स्किप हो रहा होगा। तो एच, एच के बाद आता है आई, आई को हम स्किप कर देंगे तो आई के बाद आएगा जे। तो ई के साथ यहाँ आप देख सकते हैं हमने लगाया जे। जब हमने अपने ऑप्शंस चेक किए तो हमें ई जे जो था वो सिर्फ ऑप्शन सी में दिखा, तो हमें जो लास्ट अल्फ़ाबेट था नेक्स्ट सीरीज़ का वो निकालने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, हमारा सीधा सीधा आंसर आ गया E J O is our right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Y E B W F D U H X S K I, next question mark की जगह कौन सी सीरीज आएगी? तो वही अप्रोच लगाएंगे हम, first alphabet to first alphabet approach. First alphabet to first alphabet वाली अप्रोच हमने लगा के देखा तो हमें दिख रहा है वाई डब्ल्यू यू एस, यानी कि ये जा रहा है रिवर्स ऑर्डर में। वाई सबसे बड़ा अल्फ़ाबेट है, फिर एक स्किप हो रहा है डब्ल्यू आर है, फिर एक स्किप हो रहा है यू आर है, फिर एक स्किप हो रहा है एस आर है। तो एक स्किप करेंगे तो क्या आता है, एस से जस्ट पहले क्या आता है आर, ठीक है, आर हमने स्किप कर दिया। जब आर हमने स्किप किया तो आर से जस्ट पहले क्या आता है क्यू, ठीक है, तो आर से जस्ट पहले आता है क्यू, एस से क्यू आए, बीच में आर स्किप किया, ठीक है, समझ आ गया ये वाला पार्ट। तो फर्स्ट अल्फ़ाबेट तो सीधे सीधा हमारे पास आ गया कि क्यू आएगा, ठीक है, तो टी वाला जो ऑप्शन है वो कैंसिल हो जाएगा। अब देखिए लास्ट अल्फ़ाबेट सबका एल है, तो हमें लास्ट अल्फ़ाबेट पे काम करने की ज़रूरत नहीं है। अब हमें ऑप्शन ए, बी और डी में सेकंड अल्फ़ाबेट तीनों अलग अलग दिख रहे हैं। हम इनमें से किस जो भी second alphabet to second alphabet वाली अप्रोच लगाएंगे और जो भी हमारा सेकंड अल्फ़ाबेट आएगा वही हमारा फाइनल आंसर बन जाएगा, क्योंकि लास्ट अल्फ़ाबेट तो सबका ही सेम है। तो हमने अब लगाई second alphabet to second alphabet की अप्रोच। इसमें हमें दिख रहा है कि वाई ई बी में ई है, डब्ल्यू एफ टी में एफ है, यू एच एक्स में एच है, एस के आई में के है।
तो हमने जब ये अप्रोच लगाई तो देखा कि ई और एफ के बीच में कोई भी स्किप नहीं हो रहा, एफ और एच के बीच में जी स्किप हो रहा है, यानी कि एक अल्फ़ाबेट स्किप हो रहा है। एच और के के बीच में आई जी आता है तो उसमें दो अल्फ़ाबेट स्किप हो रहे हैं। वैसे ही इस पैटर्न को फॉलो करें तो देखिए ई एफ के बीच ज़ीरो स्किप, एफ एच के बीच एक स्किप, एच के के बीच दो स्किप, तो के और नेक्स्ट टर्म के बीच में तीन स्किप होने चाहिए। तो के और नेक्स्ट टर्म के बीच में जब हम तीन स्किप करेंगे तो यानी कि हम एल एम एन स्किप करेंगे। एन के बाद जो नेक्स्ट टर्म आएगी वो हमारी आएगी ओ, और ओ हमारे सिर्फ एक ही ऑप्शन में दिख रहा है जो कि है हमारा ऑप्शन ए। तो Q O L is our correct answer. ये रहा next question, A B D, D G K, H M S, M T B, S B L. ठीक है, हमें नेक्स्ट सीरीज बतानी है। वही अप्रोच लगाई first alphabet to first alphabet. तो हमने देखा कि फर्स्ट अल्फ़ाबेट है ए डी एच एम एस, तो हमें नेक्स्ट सीरीज का फर्स्ट अल्फ़ाबेट निकालना है। ए और डी के बीच दो अल्फ़ाबेट स्किप हो रहे हैं जो कि थे बी और सी। वैसे ही डी और एच के बीच तीन हो रहे हैं, एच और एम के बीच चार, एम और एस के बीच पाँच स्किप हो रहे हैं। तो एस और उसकी नेक्स्ट टर्म के बीच कितने स्किप होने चाहिए? छः। तो जब आप एस से छः अल्फ़ाबेट स्किप करोगे और उसके नेक्स्ट अल्फ़ाबेट वाला देखोगे तो आप देखोगे कि एस के बाद छः अल्फ़ाबेट स्किप कौन कौन से होंगे? T U V W X Y. ठीक है, ये छह अल्फ़ाबेट स्किप हो रहे हैं। वाई जो है इधर फिल नहीं होगा, वाई भी स्किप होगा क्योंकि वाई है सिक्स्थ अल्फ़ाबेट। तो उसके नेक्स्ट अल्फ़ाबेट क्या आया? उसके नेक्स्ट अल्फ़ाबेट आया जेड, जो कि हमारा होगा पहला अल्फ़ाबेट हमारी क्वेश्चन मार्क वाली सीरीज का। तो जेड आ गया हमारे पास पहला अल्फ़ाबेट, यानी कि हमारा जो एक्स के डब्ल्यू जो कि हमारा डी ऑप्शन है वो हो गया कैंसिल। अब हमें देखना है कि देखिए अब जेड वाले तीन ऑप्शन हैं, उसमें से ए और बी ऑप्शन का सेकेंड अल्फ़ाबेट मैच करता है। तो हम सबसे पहले ऐसे क्वेश्चंस में देखते हैं कि अगर हमें एक ऐसी चीज़ मिल जाए जो तीनों ऑप्शन में मैच नहीं कर रही हो, फिर हम उसी पे काम करें ताकि हमें दो बार ये पैटर्न अप्लाई करने की ज़रूरत ना पड़े। तो हमने देखा कि ए और बी ऑप्शन में के सिमिलर है, तो हमने फ़िलहाल कोशिश की कि इसको इग्नोर करते हैं। हम लास्ट अल्फ़ाबेट पे आगे सीधा, लास्ट अल्फ़ाबेट तीनों ऑप्शंस के अलग-अलग हैं, तो यानी कि अगर हम अपना लास्ट, लास्ट अल्फ़ाबेट निकाल लें तो हमें जो मिडल वाला अल्फ़ाबेट है उस पर काम करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। ठीक है, अगर फॉर एग्जांपल हम मिडल वाला अल्फ़ाबेट निकालते और वो के निकल जाता, फिर हमें लास्ट वाले अल्फ़ाबेट पे फिर से काम करना पड़ना था ना कि जेड के डब्ल्यू है या जेड के यू है। यही चीज़ को इग्नोर करने के लिए, एक और स्टेप इग्नोर करने के लिए हमने मिडल वाला पोर्शन अभी फ़िलहाल रहने दिया, क्योंकि हमें दिख रहा था कि लास्ट के तीनों जो तीनों ऑप्शन में लास्ट के जो अल्फ़ाबेट हैं वो अलग अलग हैं, तो यानी कि हमारा जो भी अल्फ़ाबेट आएगा, फॉर एग्जांपल अगर हमारा अल्फ़ाबेट यू आ जाता है तो सीधी सीधी बात है कि ऑप्शन बी आंसर है, डब्ल्यू आ जाता है तो सीधी सीधी बात है कि ए ऑप्शन है। इसीलिए हमने मिडिल वाले अल्फ़ाबेट्स को फ़िलहाल के लिए इग्नोर कर दिया। अब करते हैं लास्ट वाले अल्फ़ाबेट पे, लास्ट टू लास्ट अल्फ़ाबेट की अप्रोच लगाते हैं। इसमें क्या होगा कि डी के एस बी और एल आपको दिख रहे हैं लास्ट अल्फ़ाबेट। तो मैंने आपको एनालॉगी में बताया था अल्फ़ाबेट्स के न्यूमेरिकल वैल्यूज़, ठीक है, और उनके रिवर्स भी मैंने बताए थे। वो एक अलग चैप्टर है एनालॉगी, उसका एक अलग पार्ट था जिसमें मैंने दिखा बताया था, पर जिन बच्चों ने वो पार्ट अटेंड किया होगा उनको अच्छे से याद होगा कि डी की न्यूमेरिकल वैल्यू होती है फोर, के की होती है इलेवन, एस की होती है नाइनटीन, बी की होती है टू और एल की होती है ट्वेल्व। अब देखिए ये एक हमने अल्फ़ाबेट सीरीज़ को नंबर सीरीज़ में कन्वर्ट कर दिया और पार्ट वन में मैंने आपको नंबर सीरीज़ भी बताई थी कैसे करना है। अब हमने देखा फोर से इलेवन के बीच में है सेवन का गैप, इलेवन से नाइनटीन के बीच में है एट का गैप, नाइनटीन से टू अगर आप रिवर्स में जाओगे तो आपको सेवनटीन का गैप दिखेगा, पर हमने रिवर्स में नहीं जाना है क्योंकि वो नाइनटीन से टू आप माइनस करने लग जाओगे, जबकि हमें आगे आगे बढ़ना है। तो नाइनटीन से आप नेक्स्ट जाओगे तो पहले आप जेड की तरफ जाइए, तो जेड तक आपको मिलेगा सात अल्फ़ाबेट का गैप, और जब उसमें ए और बी दो अल्फ़ाबेट और ऐड कर दोगे तो आपको दिख जाएगा कि एस और बी के बीच जो है वो नौ का गैप है अगर हम एस से फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएं, यानी एस से जेड की तरफ जाएं, ठीक है। सिमिलरली बी से एल के बीच दस का गैप है, तो एल से नेक्स्ट टर्म के बीच कितने का गैप होगा, यानी कि बारह से नेक्स्ट टर्म के बीच कितने का गैप होगा, वो होगा ग्यारह का। जब हम बारह में ग्यारह ऐड करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा तेईस, और तेईस अल्फ़ाबेट कौन सा होता है, तेईसवां अल्फ़ाबेट, ट्वेंटी थर्ड अल्फ़ाबेट होता है हमारे पास डब्ल्यू। तो हमारा आंसर आ गया Z K W is correct. यह है next question, Z U Q question mark and L. अब हमने देखा वही चीज़ अप्लाई की इस पे जो हमने एनालॉगी में सीखी थी कि हमने नंबर्स की जगह उनकी न्यूमेरिकल वैल्यू डाल दी। जेड में हमने डाली ट्वेंटी सिक्स की वैल्यू, यू हमें पता है ट्वेंटी वन है, क्यू हमें पता है सेवनटीन है, क्वेश्चन मार्क हमें निकालना है और एल हमें पता है ट्वेल्व है। अब हम वही अप्रोच लगाएंगे जो नंबर सीरीज में अप्रोच लगाते थे सब्ट्रैक्शन एडिशन की। छब्बीस और इक्कीस में देखा कि पाँच का गैप है, इक्कीस और सतारह के बीच देखा हमने चार का गैप है। तो इस पैटर्न के हिसाब से सतारह और क्वेश्चन मार्क के बीच तीन का गैप होना चाहिए और क्वेश्चन मार्क और ट्वेल्व के बीच दो का गैप होना चाहिए। अगर हम सतारह से तीन माइनस कर दें तो जो नंबर आएगा उससे हम दो माइनस करें, अगर हमारा बारह आ जाता है तो यानी हमारी हमारी जो अप्रोच हमने लगाई है वो बिल्कुल सही जा रही है। सतारह से तीन माइनस किया हमारे पास आया फोर्टीन, और फोर्टीन से जब आप दो माइनस करोगे तो ट्वेल्व आएगा, बिल्कुल आएगा। तो यानी हमारी ये अप्रोच बिल्कुल ठीक थी। और हमारा फोर्टीन्थ अल्फ़ाबेट कौन सा होता है, फोर्टीन अल्फ़ाबेट होता है हमारा एन। तो डी ऑप्शन आ गया हमारा करेक्ट आंसर।
ये रहा next question, three F six G eleven I eighteen L, ठीक है। अब हमने क्या किया, नंबर्स को अलग कर दिया, अल्फ़ाबेट्स को अलग कर दिया, ताकि नंबर्स को अलग करेंगे तो हमें नेक्स्ट सीरीज़ का फर्स्ट नंबर मिल जाएगा, क्योंकि फर्स्ट फर्स्ट नंबर वाले हैं, और अल्फ़ाबेट्स पे जो हम पैटर्न लगाएंगे तो हमें नेक्स्ट सीरीज़ का जो है अल्फ़ाबेट मिल जाएगा, ठीक है। तो जब हमने नंबर्स अलग किए तो हमें दिख रहे हैं यहाँ पे three six eleven eighteen question mark. Alphabet अलग किए तो हमें दिख रहा है F G I L question mark. तो पहले नंबर पे काम करते हैं। थ्री से सिक्स के बीच तीन का गैप है, सिक्स से इलेवन के बीच पाँच का, इलेवन से एटीन के बीच सात का। तो एटीन से नेक्स्ट नंबर के बीच कितने का होना चाहिए, इस पैटर्न के हिसाब से नौ का गैप। तो एटीन में जब आप नौ ऐड करोगे आपके पास आएगा ट्वेंटी सेवन। तो हमारे पास, अ, हमारी सीरीज़ का नंबर आ गया। अब हमें सिर्फ अल्फ़ाबेट ढूंढना है। ये भी हमें ढूंढने की क्यों ज़रूरत पड़ी, क्योंकि हमारे पास ट्वेंटी सेवन सी और डी दो जगह है, दो ऑप्शंस में है। अगर एक ही जगह होता तो हम सीधा सीधा उसी आंसर को मार्क कर देते। अब आते हैं अल्फ़ाबेट पे। एफ और जी के बीच कुछ स्किप नहीं हो रहा, कोई अल्फ़ाबेट स्किप नहीं हो रहा। जी और आई के बीच एक अल्फ़ाबेट स्किप हो रहा है, आई और एल के बीच दो अल्फ़ाबेट स्किप हो रहे हैं। तो एल और क्वेश्चन मार्क के बीच कितने अल्फ़ाबेट स्किप होने चाहिए, एल और क्वेश्चन मार्क के बीच तीन अल्फ़ाबेट स्किप होने चाहिए। जब हम तीन अल्फ़ाबेट स्किप करेंगे, ठीक है, तो क्यों, कौन कौन से स्किप होंगे, एम, एन एंड ओ, ये तीन अल्फ़ाबेट हो गए स्किप। तो नेक्स्ट अल्फ़ाबेट क्या होता है, नेक्स्ट अल्फ़ाबेट होता है पी। ट्वेंटी सेवन हमारा आया था नंबर वाली सीरीज से, पी हमारा आ गया अल्फ़ाबेट वाली सीरीज से, तो क्लियरली हमारा डी ऑप्शन ट्वेंटी सेवन पी ही हमारा करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया C four X, F nine U, I sixteen R. वही अप्रोच लगाई हमने, इस बार हमने लास्ट से शुरू कर लिया। क्यों? क्योंकि लास्ट से जब हम शुरू करेंगे तो पी पी ओ ओ, अगर हमारा ओ आ जाता है तो स्टार्टिंग के दो ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएंगे, अगर हमारा पी आता है तो लास्ट के दो ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएंगे, ठीक है। हम first alphabet to first alphabet approach भी लगा सकते थे, पर अगर हमारा एल आ जाता, अ, वो अप्रोच लगाने के बाद, तो उसके बाद हमें तीन ऑप्शन पर फिर से काम करना था। तो इसलिए हमने तीन ऑप्शन पेंडिंग रखने के बजाय दो ऑप्शन पेंडिंग रखने का फैसला लिया। और दो ऑप्शन हमारे कैसे पेंडिंग आते, जब हम लास्ट अल्फ़ाबेट से लास्ट अल्फ़ाबेट को कंपेयर करते। आप फर्स्ट टू फर्स्ट भी कर सकते हो, उसमें भी कुछ बुराई नहीं है, पर मैं बस बेसिक बेसिक चीज़ें बता रहा हूँ जिससे आप अपने जो सेकंड्स होते हैं, कुछ सेकंड्स होते हैं, वो बचा सकते हो, क्योंकि एक एक सेकंड भी बहुत कीमती होता है एग्जाम में। अब आते हैं एक्स यू आर, हमें नेक्स्ट सीरीज़ का लास्ट अल्फ़ाबेट देखना है क्या होगा। तो हमने इसको नंबर से रिप्लेस कर दिया। एक्स की वैल्यू थी ट्वेंटी फोर, यू की वैल्यू है ट्वेंटी वन, आर की वैल्यू है ट्वेंटी एट। अब ट्वेंटी फोर से ट्वेंटी वन जाने के लिए तीन सब्ट्रैक्ट करेंगे, ट्वेंटी वन से एटीन जाने के लिए तीन सब्ट्रैक्ट करेंगे, तो ऑब्वियस सी बात है एटीन से क्वेश्चन मार्क तक जाने के लिए भी तीन ही सब्ट्रैक्ट करेंगे। जब हमने एटीन से क्वेश्चन मार्क तक जाने के लिए तीन सब्ट्रैक्ट किया तो हमारे पास आया फिफ्टीन, और फिफ्टीन होती है ओ की वैल्यू। ये मैंने आपको एनालॉगी चैप्टर में बताया था, E J O T Y, E J O T एक वर्ड था जिसमें पाँच के मल्टीपल थे, ठीक है। तो ओ आ गया हमारा उस पैटर्न के हिसाब से फिफ्टीन।
अब हमें पता चल गया कि भाई सी या डी ऑप्शन में से ही कोई एक ऑप्शन होगा, पहले दो ऑप्शन तो हो गए एलिमिनेट। अब हम देखते हैं कि सी और डी ऑप्शन में फर्स्ट अल्फ़ाबेट तो एल ही है, तो हम एल वाला पार्ट रहने देंगे, यानी हम फर्स्ट अल्फ़ाबेट को कंपेयर नहीं करेंगे, हम नंबर्स वाले पार्ट पे आ जाएंगे। नंबर्स देख सकते हैं हमारे फोर नाइन सिक्सटीन है, तो हमें क्वेश्चन मार्क लगाना है। अब फोर नाइन सिक्सटीन देखते ही मेरे दिमाग में स्ट्राइक हो गया कि फोर है टू का स्क्वायर, नाइन है थ्री का स्क्वायर, सिक्सटीन है फोर का स्क्वायर, तो नेक्स्ट टर्म आएगी हमारी फाइव का स्क्वायर जो कि होगी पच्चीस, तो हमारा सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगर आपको ये चीज़ स्ट्राइक नहीं भी करती है तो आप गैप निकाल लेना, फिर से जब आप गैप निकालोगे तब भी गैप निकालने के बाद आपके पास जो क्वेश्चन मार्क की जगह पच्चीस ही आएगा। पच्चीस आने के बाद हमारा क्लियर हो गया कि हमारा ऑप्शन सी ही हमारा राइट आंसर है, तो L twenty five O is right option. इसी के साथ हमारा सीरीज़ का पार्ट टू ख़त्म हुआ। आज हमने पढ़ी है अल्फ़ाबेट सीरीज़। कल हम पढ़ेंगे पार्ट थ्री में अल्फ़ाबेट सीरीज़ की भी एक और काइंड है, ठीक है। दो टाइप्स हैं, नंबर सीरीज़ जो हमने पिछले कल में पढ़ी थी, अल्फ़ाबेट सीरीज़ जो हम आज पढ़ रहे हैं, और अल्फ़ाबेट सीरीज़ की ही न्यू टाइप जो हम कल पढ़ेंगे। इसी के साथ हमारा पार्ट टू भी ख़त्म होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, आपको ये पैटर्न कैसे डिकोड करना है अच्छे से समझ आया, तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। साथ ही साथ ऐसी और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you.